तो देखिए आज हमारे गार्डन में कौनकून से फ्लावर खिले है वही सब में आप लोग को दिखाऊंगी हेलो फ्रेंट्स गुड मॉर्निंग श्वेटा टेरेस गार्टन में आप लोग का स्वागात है तो फ्रेंट्स देखिए आज मेरा गुड़ल के प्लाट में कितनी अच्छी फ्लाउरिंग हुई है बहुत ज्यादा कॉन्टाटी में है देखिए पिंक कलर किया है ट्रिपल ले कितनी सारी कलियां भी है इसमें इसे ही आप अपने प्लांट में थोड़ा क्यार करके बहुत अच्छी फ्लाउरिंग पा सकते हैं इसमें भी फ्लाउरिंग हुई है तो फ्रेंट्स आप से की रिक्वेस्ट है कि आप हमारे गार्डन का फूरा व्यू देखिएगा और अगर पसंद आये तो लाइक कीजिएगा अगर आप हमारे चैनल में न्यू है तो सस्क्राइब भी कर लिजिएगा ताकि हमारी हार आने वाले वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके हमें हमेंसा फ्लाउरिंग होते रहती है यह पर्मानेट पोधा है हमारे रेड कलर के दो फ्ला होगे में सब की काटिंग कर दी हूँ इसको भी काटिंग कर दूंगी जैसे कि तो फ्रेंट देखिए मैं जो कुछ दिन पहले गुढ़ल की प्लांट लाई थी रेड कलर की जिसकी ट्रांस्प्लांट मैं आप लोगों साथ शायर की थे देखिए उसके फ्लाउर कितनी लग रहा है देखिए और मेरा प्लांट भी कितना हेल्दी है इसको मैं बड़ी पोट में के वर सिप्ट कर दी हूँ इसका फ्लाउर मुझे बहुत सुंदर लगी इसलिए मैं बड़ी पोट में दे दी ताकि इसमें बहुत अच्छी से फ्लाउर ही हो और मैं कुछ सुखी का काम करेंगी ताकि हमारे प्लांट को फटिलाइजर भी मिलते रहेगी तब देखिए वाइट रोज भी कितने अच्छी खिली हुई है इसमें भी हमेसा फ्लाउरिंग होते रहती है यह मैं थड़ी से इस्पेंड हो गई है इसको मैं तोड़ के अटा लेते हूँ है जैसे फ्लाउर को हटा दीजेगा तब इसमें वर अच्छी फ्लाउरिंग होगी तो मैं एक दो दिन पहले ही एप्संस और का इस्प्ले की थी और यह रेड रोल्स है यह हमारे चार्पान सार पूरानी प्लांट है लेकिन खराब हो गई थी देखिए अभी इसमें फर्स्ट वर फ प्लाउर नहीं होती दने जल देखिए इसमें भी एक पिंक रोज खीली है और कितने सारी कलिया यह हमारी 40 रुपीज का रोज प्लांट है एकदम छोटे छोटे प्लांट में लाई थी नरसरी से यह हमारी मिनियेचर रोज है यहलो रोज भी कितने अची खीरी होगी है इसमें भी हमेसा फ्लाउरिंग होते रहती है अदेखिए मैं और अर्गनिक फटेलाइजर देती हूं केले के छिलके को सुखा के उसका पौडर बना के यह फिर केले को पानी में विका के दो दिन रख सुख निकलेगी और इसमें से और अच्छी कलियां आएगी और ज्यादा फ्लाउरिंग होगी तो जैसे आपकी फ्लाउर सुख जाएगी तुरांत आप उसको कट करके हटा दीजिएगा तो देखिए सुखी पत्यां के मैं हटा लेती हूं कि अच्छी फ्लाउरिंग होते रहते हैं कि देखिए कि यहां से कट्टिंग लिएने के बाद देखिए कितने अच्छी और हमारी प्लांट पुरा घनी हो गई है निक्चे से और कितने निव निव बनाच निकलिए देखिए देखिए एक फ्लाउरिंग मेरा जरुवरा में भी हुई है देखिए इस्टावरी के प्लांट में हमारी कितने अच्छी रूटिंग हुई है देखिए एक पूरा रेड हो गई है इस अब मैं तोड़ लोंगी तब मेरे छोटी-छोटी इस्टावरी है वो जल्दी और बड़ी हो जा देती हम उसी से देखिए कितने अच्छी फ्लाउरिंग होती है इसे हम ज्यादा ओर्गनिक फटिलाइजर ही देते हैं इसे केमिकल फटिलाइजर पसंद नहीं हारा है इसे मैं कोई केमिकल फटिलाइजर यूज नहीं करती हूँ है इसमें फ्लाउरिंग फिर हो रही है अभ पुरा मार्ज अप्रेल तक इसमें फ्लॉटिंग होगी इसका प्लांट भी कितना हेल्दी है तो फ्रेंट्स देखिए हमारे पिटोनियाज में भी तक इतनी अच्छी फ्लॉटिंग हो रही है तो जितनी भी हमारी सुखी हुई फ्लॉटिंग होगी हमारे प्लांट और हेल्दी रहते हैं कुछ फ्लॉटिंग में छोट दोंगी इसमें मैं सीड कलेक्ट करूंगी जब आप सीड कलेक्ट करेंगे देखिए यह जब मेरून मेरून हो जाएगी तो फ्रेंट्स देखिए डहलिया के प्लांट मेरी कितने अच्छी फ्लॉटिंग हो रही है तो दिन बार की जूप लगती है फ्लॉटिंग हमारे पोधे में इसलिए तो देखिए गोलडेन वाली डहलिया भी फ्लॉरिंग हूई है ए तो प्रेंट्स देखिए देंथस में भी कितने अच्छी फ्लॉरिंग हो रही हुए family 對ож ऑ्जिनिया में भी देकितने सबाइफन होऊ रही है तो फ्रेंट्स अब मैं वीडियो अहीं पर खतम करती हूँ, बाई फ्रेंड